हाय एवरीवन, तो आज हम लोग जिस नॉवल की समरी डिस्कस करने जा रहे हैं उसका टाइटल है Satanic Verses और इसके जो राइटर हैं वो है salman rushdie। तो salman rushdie एक ब्रिटिश इंडियन राइटर हैं और ये जो Satanic Verses है ये इनकी फोर्थ नॉवल थी। ये जो नॉवल है ये बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्शियल नॉवल है, वो मैं आपको आगे बताऊंगी कि क्यों ये इतनी ज़्यादा कंट्रोवर्शियल नॉवल है। तो इस नॉवल को सबसे पहले पब्लिश किया गया था 1988 में और इसका जो जॉनर है वो है मैजिक रियलिज्म और इसको जो है सबसे पहले लिखा गया था इंग्लिश लैंग्वेज में। वैसे तो ये जो नॉवल है ये एक फिक्शनल नॉवल है, लेकिन ये जो फिक्शनल नॉवल है तो बहुत से लोगों को ऐसा लगता है कि जो फिक्शनल नॉवल है ये मुस्लिम रिलीजन के कोर्ट को जो है टारगेट कर रही है। और ये जो बुक है इसको जितने भी मुस्लिम ने पढ़ा तो उनको लगा कि salman rushdie ने जो है कुरान के डिवाइन नेचर को जो है चैलेंज करने की कोशिश की है। तो इस बुक ने इतनी बड़ी कंट्रोवर्सी क्रिएट कर दी पब्लिश होने के बाद ही। आप इससे जो है इसकी कंट्रोवर्सी का पता लगा सकते हैं कि जो ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह है उन्होंने जो है फतवा जारी कर दिया कि इस बुक के ऑथर, पब्लिशर और एडिटर सबको मार दिया जाए। इस बुक के पब्लिश होने के बाद से ही salman rushdie की लाइफ के ऊपर जो है खतरा बना हुआ था और इवन इस बुक के पब्लिश होने के बाद जो salman rushdie थे वो 10 सालों के लिए प्रोटेक्टेड हाइडिंग में चले जाते हैं। और इवन इतनी सालों के बाद भी ये जो बुक है ये बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्शियल बुक है। इवन हाल ही में salman rushdie के ऊपर जो है जानलेवा हमला हुआ है, उनको जो है चाकू से स्टैब किया गया है इसी बुक के कंट्रोवर्सी के कारण। तो ये जो बुक है इसका जो है बहुत सी कंट्रीज़ में विरोध किया गया। ये जो बुक है ये बहुत सारी इस्लामिक कंट्री में जो है बैन है और इसको जो है फाड़ा गया है, जलाया गया है। तो ये जो बुक है ये बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्शियल बुक है। तो हम भी इस वीडियो में जो है इस बुक को जो है एज अ एजुकेशनल पर्पज़ से डिस्कस कर रहे हैं। किसी भी जाति, धर्म और समुदाय के लोगों को जो है इस वीडियो के द्वारा हर्ट करना जो है आ, मेरा उद्देश्य नहीं है। तो आप प्लीज़ इस बुक को जो है, इस बुक की समरी को जो है एज अ एजुकेशनल पर्पज़ से ही समझिए और एज अ एजुकेशनल पर्पज़ से ही अंडरस्टैंड कीजिए। तो इस नॉवल में जो है एक काल्पनिक स्टोरी बताई गई है और ये जो स्टोरी है ये बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है क्योंकि इसमें जो है बहुत सारे ड्रीम्स बताए गए हैं, जो मेन तीन ड्रीम बताए गए हैं। तो इसमें जो है स्टोरी के अंदर स्टोरी है, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। तो लेकिन सबसे पहले मैं आपको जो है करैक्टर्स बता देती हूँ जो मेन मेन करैक्टर्स हैं। तो यहाँ पर सिर्फ दो ही मेन करैक्टर्स हैं जिनके रिवॉल्व जो है सारी की सारी स्टोरी घूमती है। तो फर्स्ट जो इंपॉर्टेंट करैक्टर है वो है जिब्रिल फरिश्ता और सेकंड जो मेन करैक्टर है वो है सलादीन चमचा। तो ये दो बहुत ही मेन करैक्टर है। तो सबसे पहले मैं इनकी लाइफ के बारे में आपको थोड़ा सा बता देती हूँ ताकि आप स्टोरी में जो है कंफ्यूज ना हो। तो यहाँ पर क्या होता है कि ये जो जिब्रिल फरिश्ता है ये एक सक्सेसफुल बॉलीवुड सुपरस्टार होता है और ये जो जिब्रिल है ये बचपन में जो है ऑर्फन होता है और इसको जो है एक बहुत ही वेल्दी फैमिली अडॉप्ट कर लेती है। और इसके बाद ये जो जिब्रिल है ये बहुत ही फेमस और सक्सेसफुल बॉलीवुड एक्टर बन जाता है और इसे काफ़ी ज़्यादा जो है क्योंकि ये एक एक्टर होता है तो इसके काफ़ी ज़्यादा अफेयर रहते हैं, इसके काफ़ी ज़्यादा रोमांटिक रिलेशंस रहते हैं। और अभी इसे एक इंग्लिश माउंटेनियर लड़की होती है जिसका नाम होता है एलेलुया कोन। तो इसे जो है इस एलेलुया कोन से जो है प्यार होता है और ये जो है इस एलेलुया कोन को जो है फॉलो करते करते ही जो है लंदन जा रहा होता है, एक फ़्लाइट में बैठा होता है। दूसरा जो मेन करेक्टर है और जो मेन प्रोटैगनिस्ट है इस स्टोरी का वो है सलादीन चमचा। तो ये जो सलादीन चमचा है ये भी एक इंडियन मुस्लिम एक्टर होता है और जो जिब्रियल है वो भी एक इंडियन मुस्लिम एक्टर होता है। तो ये जो लेकिन ये जो सलादीन है ये एक जो है वॉइस ओवर आर्टिस्ट होता है और ये जो है सलादीन ये काफ़ी खुले विचारों वाली फैमिली में पला होता है। तो इसका जो है इसका यंग एज से ही एक आ, सपना होता है कि ये जो है ग्रेट ब्रिटेन में जाएगा और वहाँ पर रहना होता है इसको। तो इवेंचुअली इसका जो सपना है वो सच हो जाता है और ये जो है एक ब्रिटिशर वुमन पैमिला लवलेस से जो है ये इसकी वाइफ होती है पैमिला लवलेस, तो इससे जो है ये शादी कर लेता है। हालांकि इनकी मैरिज में काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्टीज आ रही होती है। सलादीन इंडिया गया होता है अपने फादर को जो है मिलने, क्योंकि इसका फादर जो है इंडिया में होता है तो उनसे मिलने के लिए इंडिया गया होता है। और अभी ये भी जो है इंडिया से जो है वापस लंदन आ रहा होता है, एक फ़्लाइट में बैठा होता है। ये भी उसी सेम फ़्लाइट में बैठा होता है सलादीन भी, जिसमें जो है जिब्रियल बैठा होता है। तो ये थे दो मेन करेक्टर इस स्टोरी के, जो मेन प्रोटैगनिस्ट थे, और बाकी के जो माइनर करेक्टर्स हैं उनको मैं स्टोरी के साथ साथ में बता दूंगी। तो अब हम लोग जो है स्टोरी की समरी स्टार्ट करते हैं। तो ये दोनों जो करेक्टर्स हैं, जो दोनों एक्टर होते हैं जिब्रियल और सलादीन, ये दोनों कलाकार होते हैं, फिल्म कलाकार होते हैं और ये जो है हवाई जहाज़ के जरिए जो है मुंबई से लंदन जा रहे होते हैं। बीच में ही हवाई जहाज़ को कोई सिख आतंकी होते हैं चार, वो जो है हाईजैक कर लेते हैं इस प्लेन को। और इसके बाद प्लेन जो है अटलांटिक महासागर के ऊपर से गुजर रहा होता है। तभी पैसेंजर से आतंकियों की जो है बहस हो जाती है और झगड़ा हो जाता है। और इसी आर्ग्यूमेंट के दौरान जो है एक्सीडेंटली जो टेररिस्ट है वो प्लेन के अंदर ही बॉम्ब को जो है विस्फोट कर देता है। और इस घटना में जो जिब्रियल और सलादीन है वो समुद्र में जाकर के गिर जाते हैं। जैसे ही जिब्रियल और सलादीन जो है प्लेन से गिर रहे होते हैं तो उन दोनों की बॉडी में जो है ट्रांसफॉर्मेशन होती है, वो दो, उन दोनों की बॉडी जो है चेंज होने लग जाती है। जो जिब्रियल है वो एंजल के रूप में चेंज हो जाते हैं, मतलब एक देवदूत बन जाते हैं और एक फरिश्ता बन जाते हैं, और जो सलादीन है वो डीमन बन जाते हैं। सलादीन जो है वो शैतान का रूप ले लेते हैं।
बाकी सब पैसेंजर जो है इस प्लेन क्रैश में मर जाते हैं, सिर्फ ये दो पैसेंजर ही जो है जिंदा बचते हैं जो कि ओशन में गिर जाते हैं और ओशन की लहरें इनको जो है बहा करके एक इंग्लैंड के बीच पर ले जाती है, तो वहाँ पर ये जो है बेहोश पड़े होते हैं। तो जब जिब्रिल जो है फ्लाइट से गिरता है तो जिब्रिल को जो है एक ड्रीम आता है। मैं आपको बता दूं इस बुक में जो है जिब्रिल को पूरे तीन ड्रीम्स आते हैं और उन तीनों बुक्स को जो है इस नॉवल में काफ़ी ज़्यादा इलेबोरेट किया गया है। तो जितने भी जिब्रिल को जो है करैक्टर्स दिखाई देते हैं अपने ड्रीम्स में, तो उन ड्री-, उन करैक्टर्स को मैंने जो है येलो कलर में लिखा है ताकि कोई कन्फ्यूज़न क्रिएट ना हो, और जो प्रेजेंट में स्टोरी चल रही है उनको वाइट कलर में लिखा है। तो यहाँ पर क्या होता है कि जिब्रिल को जो ड्रीम दिखाई देता है उसमें एक व्यक्ति दिखाई देता है जिसका नाम होता है महूद, और ये जो महूद व्यक्ति है ये एक बिजनेसमैन होता है लंदन में, और ये जो जिब्रिल है ये खुद को भी ड्रीम में देखता है और खुद को जो है ये एज अ जिब्रिल एंजल देखता है, मतलब एक फरिश्ते की तरह इसको जो है खुद को दिखाई देता है ड्रीम्स में, एक मैसेंजर होता है। तो मैं आपको बता दूं ये जो महूद करैक्टर है इसको माना जाता है कि ये मोहम्मद के ऊपर बेस एक करैक्टर है और मोहम्मद को जो है इस्लाम का पैगंबर भी माना जाता है। तो अब आगे ड्रीम में जो जिब्रिल है वो देखता है कि ये जो महूद है ये, अ, जिब्रिल एंजल से, जो जिब्रिल फरिश्ता है उससे अल्लाह के मैसेज को जो है रिसीव करता है। और इस मैसेज में कहा गया होता है कि यहाँ पर जो है एक, अ, जाहिलिया टाउन, अ, होता है, एक जाह-, अ, जाहिलिया विलेज होता है और वहाँ के लोगों को जो है कन्वर्ट करना होता है। वहाँ के जितने भी लोग होते हैं वो पॉलीथियस्टिक होते हैं, मतलब वो जो है एक से ज़्यादा भगवान में जो है बिलीव करते हैं, लेकिन उनको कन्वर्ट करना होता है मोनोथियस्टिक रिलीजन में। तो ये जो, अ, मैसेज है ये जिब्रिल ने जो है महूद को दिया होता है। तो ये जो महूद है ये ऑर्डर फॉलो करता है और ये कोशिश करता है इस गांव को जो है, ये जो जाहिलिया टाउन है इसको कन्वर्ट करने की, अ, मोनोथिस्टिक रिलीजन में। तो यहाँ पर ये जो है इन लोगों को बिलीव करवाने की कोशिश करता है कि वो सब जो है, वो सब जो है इस रिलीजन को अपना ले, जो सिंगल गॉड है, जो पावरफुल गॉड है अल्लाह, उनको माने। तो अब इस जाहिलिया, अ, गांव में जो है, अ, इस टाउन में जो है एक लीडर होता है जिसका नाम होता है करीम अबू सिंबल। तो ये जो करीम अबू है ये जो है महूद के सामने जो है एक कंडीशन रखता है और ये कहता है कि, अ, यहाँ पर इस, अ, जाहिलिया गांव की जो है तीन ओल्डर गॉडेस हैं इस विलेज की, तो ये जो इस विलेज की, अ, गॉडेस हैं इनको भी अलाउ किया जाएगा to be part of this new religion. अ, तो ये कंडीशन जो है ये, अ, करीम जो है महूद के सामने रखता है। और करीम जो है महूद से कहता है कि वो माने कि, अ, जो गॉड है अल्लाह, अ, उनकी जो है तीन सबॉर्डिनेट गॉडेसेस हैं और जिनका नाम है, अ, अलात, अलूजा और मन्नत। और करीम जो है महूद को ये भी कहता है कि अगर वो इस कंडीशन को पूरा करता है तो करीम अबू और गांव वाले जो है उसके रिलीजन को अपना लेंगे।
तो अब यहाँ पर जो महूद है वो बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाता है, उसे कुछ समझ में नहीं आता है। तो वो जो है मतलब करीम की बात उसको माननी चाहिए या फिर नहीं माननी चाहिए, इसके लिए ये वो बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाता है। तो वो जो है जिब्रील फरिश्ते के पास जो है चला जाता है। तो ये जो ये इस बात को डिस्कस करने के लिए और परमिशन लेने के लिए, तो ये जो जिब्रील फरिश्ता है ये इसको जो है कुछ वर्सेस देता है महूद को कि इन वर्सेस से जो है ये जो अलात है, अलूजा और मन्नत है, ये जो गॉडेसेस हैं इनको जो है डिवाइन रिकॉग्निशन मिल जाएगी। तो बाद में जो है महूद को पता चलता है कि जिन वर्सेस को, जिन वर्सेस में जो है गॉडेस को डिस्क्राइब किया गया है रिलीजियस टेक्स्ट में, ये जो वर्सेस हैं ये जो है ये ये वर्सेस एंजल ने नहीं दी थी, लेकिन ये जो है डेविल ने दी थी, मतलब शैतान ने दी थी। तो बाद में जो है इन इन्हीं वर्सेस को जो है satanic verses कहा गया है, शैतान की आयतें। तो यहीं से जो है जो salman rushdie हैं उन्होंने अपनी बुक का टाइटल लिया है Satanic Verses. तो इसके बाद जो महूद है इन वर्सेस का त्याग कर देते हैं, महूद इनको जो है नहीं मानते हैं और इनका त्याग कर देते हैं और इनके फॉलोअर भी इसका त्याग कर देते हैं। और इसी कारण से इनको और इनके फॉलोअर्स को जो है काफ़ी ज़्यादा सताया जाता है, इनको काफ़ी ज़्यादा प्रताड़ित किया जाता है। और ये जो महूद है ये बाद में जो है जाहिलिया टाउन को छोड़ करके जो है यहाँ से बहुत दूर चले जाते हैं। तो अब जो स्टोरी है वो फिर से प्रेजेंट टाइम में आ जाती है। तो यहाँ पर जो जिब्रियल और सलादीन है ये बीच के ऊपर पड़े होते हैं, बेहोश पड़े होते हैं। तो यहाँ पर एक ओल्ड लेडी होती है जिसका नाम होता है रोज़ा डायमंड। तो ये जो लेडी है ये इनको बीच के ऊपर बेहोश पड़ा देखती है और रोज़ा डायमंड इनको जो है अपने घर ले जाती है स्टे करवाने के लिए। तो यहाँ पर जब सलादीन को जो है होश आता है तो सलादीन सबसे पहले जो है अपनी वाइफ को कॉल करता है। तो इसकी वाइफ को जब ये कॉल करता है तो फ़ोन इसकी वाइफ नहीं उठाती है, कोई आदमी उठाता है। और कुछ लोगों ने जो है सलादीन और जिब्रिल को जो है बीच के ऊपर नोटिस किया होता है। तो यहाँ के जो लोकल लोग हैं वो सोचते हैं कि ये दोनों जो है इलीगल इमिग्रेंट्स हैं। तो ये दोनों क्या करते हैं, ये सब जो लोग हैं ये पुलिस को बता देते हैं। तो पुलिस यहाँ पर आती है। तो जो पुलिस है वो सिर्फ और सिर्फ सलादीन चमचा को ही जो है अरेस्ट करती है और जो जिब्रिल है उसको अरेस्ट नहीं करती है। ये देख करके जो सलादीन है वो बहुत ज़्यादा शॉक हो जाता है। और ये जो जिब्रिल है ये भी जो है सलादीन को अरेस्ट होने से बचाने की कोशिश नहीं करता है, इवन ये ट्राई भी नहीं करता है। तो ये जो बात है ये सलादीन को जो है बहुत बुरी लगती है। और अब जो है जो सलादीन है इसको पुलिस पकड़ के ले जाती है और इसको जो है बहुत ज़्यादा ह्यूमिलिएट करती है, क्योंकि सलादीन की जो बॉडी है वो धीरे धीरे गोट की तरह बन रही होती है, बकरी की तरह जो है चेंज हो रही होती है। इसके बाद सलादीन को जो है हॉस्पिटल में एडमिट करवाया जाता है, जहां पर जो है ऐसे ही लोग एडमिट किए गए होते हैं जो जो है इंसान से जानवर बन रहे होते हैं।
तो अब हॉस्पिटल से ये जो सलादीन है ये कुछ और हॉस्पिटल के पेशेंट के साथ मिल करके हॉस्पिटल से भाग जाता है। अब भाग करके जो सलादीन है वो सबसे पहले जो है अपनी वाइफ पैमिला के पास जाता है लंदन में, और लेकिन वहाँ पर जाकर के जो सलादीन है वो बहुत ज़्यादा शॉक्ड रह जाता है क्योंकि इसकी जो वाइफ है वो जो है इसके पुराने दोस्त जंपी जोशी के साथ रह रही होती है और इन दोनों के बीच में जो है अफेयर चल रहा होता है। तो यहाँ पर जो है सलादीन को देख करके ये जो इसकी वाइफ पैमिला है और इसका जो दोस्त है ये दोनों भी हैरान रह जाते हैं क्योंकि एक तो इसकी जो बॉडी है वो गोट की तरह चेंज हो रही होती है और इनको लगा होता है, ये जो इसके दोस्त और इसकी जो वाइफ है इनको लगता है कि ये तो जो है प्लेन क्रैश में मर चुका है, तो इसीलिए जो है सलादीन को देख करके ये दोनों जो है शॉक्ड हो जाते हैं। अब कुछ दिनों के बाद जो सलादीन है वो फिर से जो है इंसान बन जाता है और जो जिब्रिल है उससे ये जो सलादीन है ये बदला लेना चाहता है क्योंकि उसने जो है उसको अरेस्ट होने दिया होता है। वहीं दूसरी तरफ जो जिब्रिल होता है वो अभी भी रोजा के घर में ही रह रहा होता है, लेकिन कुछ टाइम के बाद जो रोजा है वो मर जाती है। तो ये जो जिब्रिल है ये लंदन में जो है यहाँ वहाँ भटकने लग जाता है और एक दिन जब वो पार्क में भटक रहा होता है ऐसे ही तो वो जो है बेहोश हो जाता है और यहाँ पर जो एलेलुया है वो उसको बेहोश होते हुए देख लेती है। ये वही एलेलुया है जिसको जिब्रिल जो है प्यार करता है। तो ये इसको जो है यहाँ पर बेहोश होते हुए देखती है और अपने घर ले जाती है। तो जब जो है जिब्रिल जो है इसके घर में जाता है, एलेलुया के घर में, और वहाँ पर जाकर के सो जाता है तो इसको जो है एक और सपना आता है। तो अब जो है इसको सेकंड ड्रीम आता है जिसको हम डिस्कस करेंगे। तो इस बार जिब्रिल को एक इमाम नाम का व्यक्ति जो है अपने सपने में दिखाई देता है। तो ये जो इमाम है ये लंदन में रहता है और एक और लड़की जो है जिब्रिल को अपने सपने में दिखाई देती है जिसका नाम होता है आयशा। तो ये जो आयशा है ये एक देश जगह की जो है एम्परर होती है, देश जगह पे ये जो है रूल करती है। और ये जो इमाम होता है ना, ये इमाम जो है इसी आयशा को जो है वहाँ की एम्परर से हटाना चाहता है, देश की एम्परर से हटाना चाहता है, मतलब उसका जो है तख्ता पलट करना चाहता है। तो इमाम यहाँ पर क्या करता है, इमाम जो है जो जिब्रिल फरिश्ता होता है उसको बुलाता है और जो जिब्रिल फरिश्ते को जो है आदेश देता है कि ये जो फरिश्ता है ये जो इमाम है उसको आयशा के जो है किंगडम में लेकर के चले, आयशा जहाँ मतलब जो देश नाम की जगह है वहाँ पर लेकर के चले, ताकि ये जो इमाम है ये वहाँ पर जा कर के जो आयशा है उसको चैलेंज कर सके, उसको जो है ओवरथ्रो कर सके। तो जिब्रिल को जो है इमाम के जितने भी इंस्ट्रक्शन होते हैं उनको फॉलो करना पड़ता है। तो अब जब जिब्रिल जो है इमाम को लेकर के आयशा के पैलेस में पहुंच जाता है तो वहाँ पर एक गॉडेस सामने आ जाती है और जो गॉडेस है वो जिब्रिल और इमाम को जो है रोकने की कोशिश करती है। तो यहाँ पर जो जिब्रिल है वो इमाम को जो है, यहाँ पर जो इमाम है वो जिब्रिल को ऑर्डर देते हैं कि वो जो है इस गॉडेस को हराएं और इन इनके साथ जो है बैटल करे। तो यहाँ पर जो जिब्रिल है वो उस गॉडेस के साथ बैटल करता है और बैटल में उस गॉडेस को हरा देता है। और ऐसे जो इमाम है वो आयशा को वहाँ के रूलर पद से हटा देता है, जो वहाँ की जो एम्परर होती है उसको हटा देता है। तो इस तरह से जो दूसरा सपना है वो ख़त्म हो जाता है। तो नेक्स्ट जो है ये जो जिब्रिल फरिश्ता होता है इसको एक और सपना आता है। तो ये जो है तीसरा ड्रीम है। तो इस ड्रीम में जो है जिब्रिल देखता है एक आदमी जिसका नाम होता है मिर्ज़ा सईद। तो ये जो मिर्ज़ा सईद है इसकी वाइफ होती है मिशेल। तो ये जो दोनों हस्बैंड वाइफ होते हैं इन दोनों के कोई भी बच्चा नहीं होता है। तो इन्होंने जो है एक लड़की को अडॉप्ट कर लिया होता है जिसका नाम होता है आयशा। तो यहाँ पर आयशा नाम जो है रिपीट हो रहा है, लेकिन ये जो आयशा है ये और आयशा होती है। तो ये जो आयशा है ये आयशा ऑफ तितलीपुर होती है, तितलीपुर की रहने वाली होती है। तो ये जो आयशा ऑफ तितलीपुर होती है इसको जो है विजन आते हैं और इसी कारण से ये तितलीपुर के जो गांव के सभी लोग होते हैं वो आयशा को जो है जिब्रियल की जिब्रियल फरिश्ता की जो है वाइफ समझते हैं। क्योंकि ये जो मिशेल होती है इसके कोई भी बच्चा नहीं होता है, तो इस कारण से ये जो मिशेल है ये आयशा के क्लोज़ होती है, क्योंकि वो जो है समझती है कि जो जिब्रिल फरिश्ता की वाइफ है, जो आयशा है वो जिब्रिल फरिश्ता की वाइफ है, तो ये जो आयशा है ये उनकी मदद कर सकती है। लेकिन कुछ दिनों के बाद क्या होता है, ये जो मिशेल है इसको कैंसर हो जाता है। तो आयशा सारे विलेजर को बोलती है कि अगर सब जो विलेजर है वो एक साथ जो है तीर्थ यात्रा पर जाते हैं तो इससे क्या होगा कि जो मिशेल है उसका कैंसर जो है ठीक हो सकता है। तो अब ये जो सब विलेजर होते हैं ये मिशेल को बचाने के लिए जो है इस तीर्थ यात्रा पर चलने के लिए तैयार हो जाते हैं। अब ये सब जो है तीर्थ यात्रा पर चले जाते हैं आयशा के साथ मिल करके। लेकिन ये जो तीर्थ यात्रा है ये बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट होती है और इस यात्रा के दौरान ही कुछ यात्रियों की तो डेथ भी हो जाती है डिहाइड्रेशन से और भूख के मारे। और इसी यात्रा के दौरान जो मिशेल के हस्बैंड है मिर्जा, इनकी भी जो है डेथ हो जाती है। तो ये जो सपना है, जो तीसरा सपना होता है, ये भी जो है ख़त्म हो जाता है। तो अब जो स्टोरी है वो फिर से प्रेजेंट टाइम में आ जाती है। तो यहाँ पर ये जो सलादीन होता है इसका जो हेट है वो जिब्रियल के लिए जो है दिन प्रतिदिन बढ़ता ही जाता है। और ये जो सलादीन है ये डिसाइड करता है कि ये जो है जिब्रिल को मार डालेगा, लेकिन इसको बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ मिलती है, लेकिन उसके बावजूद भी इसको नहीं मारता है। लेकिन सलादीन जो है अपना बदला लेने के लिए जो है जिब्रिल के दिमाग में जो है उसकी लवर एलिलुया के खिलाफ जो है बहुत ज़्यादा जहर भरने लग जाता है, मतलब उसको जो है भड़काने लग जाता है और उसको जो है शक पैदा करने लगता है कि उसके तो जो है बहुत सारे लवर है और उसके जो है बहुत जगह अफेयर चले हुए हैं।
इवन एक बार तो ये जो जिब्रिल होता है ये सलादीन की जान भी बचाता है। इसके बाद ये दोनों जो है अलग-अलग से जो है इंडिया वापस आ जाते हैं। अब ये जो सलादीन चमचा होता है इसके फादर की डेथ हो जाती है और इसको जो है अपने फादर की सारी प्रॉपर्टी और सारा जो मनी होती है, पैसा होता है, वो इनहेरिट हो जाता है। तो इसके बाद ये जो सलादीन है ये डिसाइड करता है कि ये जो है अब इंडिया में ही रुकेगा, इंडिया में ही रुकने का फैसला करता है। वहीं दूसरी तरफ जो जिब्रिल होता है ये जो है इंडिया वापस आकर के जो है बहुत सारी मूवीज़ करता है, लेकिन जितनी भी मूवीज़ में ये काम करता है वो सारी की सारी मूवीज़ जो है फ्लॉप हो जाती है। तो ये जो जिब्रिल है ये बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो जाता है अपनी लाइफ से और जो है बहुत ही ज़्यादा जो है परेशान हो जाता है। तभी एक दिन ये क्या करता है कि ये जो है बहुत ज़्यादा इसको जेलसी फील होती है और इसको जो है बहुत ज़्यादा गुस्सा आया होता है। तो ये क्या करता है, ये जो इसकी गर्लफ्रेंड होती है एलेलुया, इसको जो है मार देता है, इसका मर्डर कर देता है। और इसके बाद में ये जो है जो जिब्रिल है ये खुद को भी जो है गोली मार करके जो है सुसाइड कर लेता है। तो यहाँ पर ये जो नॉवल है इसकी एंडिंग हो जाती है। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी। अच्छी लगेगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं ऐसी किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Bye bye.